Assalamu alaikum and good morning students. Welcome to ForwardPublicSchool e-learning class, class 4th, subject Urdu A, chapter 4, Hamara Parcham, part 1, reading and explanation.
I am your teacher Shazia Niazi.
बेटे आप लोग अपनी किताब का पेज नंबर 24 ओपन करेंगे, जिसमें हम चैप्टर 4 हमारा परचम की रीडिंग, मीनिंग और एक्सप्लेनेशन करेंगे। आपको मैं साथ साथ डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी बताती जाऊंगी जो आप लोग अपने बुक पर लिखते जाएंगे। तो आए स्टार्ट करते हैं रीडिंग। कौमी परचम किसी भी मुल्क और कौम की शनाख्त होता है। परचम को आप लोग अंडरलाइन करें। परचम का मतलब है झंडा, शनाख्त, शनाख्त का मतलब है पहचान। इसलिए हर मुल्क का अपना अलग और मखसूस परचम होता है। मखसूस ख़ास। पाकिस्तान का कौमी परचम गहरे सब्ज रंग का है। इस पर एक तरफ सफ़ेद अमूदी पट्टी, अमूदी सीधी, और दरमियान में एक हिलाल, हिलाल कहते हैं पहले दिन का चांद, एक हिलाल है जिसके ऊपर सितारा बना हुआ है। परचम का सब्ज रंग शादाबी, शादाबी को आप लोग अंडरलाइन करोगे, शादाबी का मतलब है तरोताजगी, और सफ़ेद रंग अमन और खुशहाली को जाहिर करता है। हर हिलाल बुलंदी और अजमत, अजमत कहते हैं बड़ाई को, हिलाल बुलंदी और अजमत का निशान है। सितारा रोशनी और इल्म को जाहिर करता है। अब बेटे यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि कौमी परचम किसी भी मुल्क की शनाख्त होती है, किसी भी मुल्क की पहचान होती है। आपको पता है ना कि हर मुल्क का अपना झंडा होता है और वो झंडा इसी वजह से होता है कि हम पहचान सकें कि ये किस मुल्क, जब वो झंडा, अब फॉर एग्जांपल जैसे हमें पाकिस्तान का झंडा हम देखेंगे तो हमें फ़ौरन से हमारे माइंड में आता है कि ये पाकिस्तान का झंडा है। इसी तरह अब हम किसी भी मुल्क का झंडा देखते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ये किस मुल्क का झंडा है। इसीलिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि हर मुल्क का अपना अलग और मखसूस परचम होता है। हमारे कौमी परचम का रंग गहरे सब्ज रंग का है। हमारा कौमी परचम किस रंग का है? गहरे सब्ज रंग का। बेटे यहाँ पर देखें, आपको यहाँ पाकिस्तान का परचम दिखाई दे रहा है। हमारा जो परचम है वो डार्क ग्रीन कलर का है, गहरे सब्ज रंग का है। इस पर एक तरफ सफेद अमूदी पट्टी। अब ये जो आपको वाइट पट्टी नजर आ रही है इसके बारे में कह रहे हैं कि एक तरफ इसके सफेद अमूदी पट्टी है और दरमियान में हिलाल है। अब हिलाल जो है वो बारीक चांद को, यानी पहले दिन का जो चांद होता है उसको कहते हैं कि इसके सेंटर में एक चांद भी आपको नजर आ रहा है जिसे हिलाल कहा जाता है और ऊपर एक सितारा बना हुआ है। ये सितारा देखें आपको नजर आ रहा है ना, फिर वो कह रहे हैं परचम का सब्ज रंग। देखिए बेटे, ये जो परचम का सब्ज रंग है, ये आपको शादाबी ज़ाहिर करता है, तरोताज़गी ज़ाहिर करता है, यानी आपको ग्रीनरी ज़ाहिर कर रहा है। और सफ़ेद रंग अमन और खुशहाली को, ये जो आपको सफ़ेद रंग नज़र आ रहा है, ये अमन और खुशहाली को ज़ाहिर करता है। हिलाल बुलंदी और अजमत बड़ाई का निशान है। सितारा, ये जो हमें सितारा नज़र आ रहा है, ये कह रहे हैं इल्म को और रोशनी को ज़ाहिर करता है। बेटे, अब हम अपने नेक्स्ट पेज पेज 25 पर आएँगे और अब हम अपने 25 पेज की रीडिंग स्टार्ट करेंगे। हमारा परचम सब्ज और सफ़ेद रंग का एक मुस्ततील टुकड़ा है। बेटे, मुस्ततील कहते हैं रेक्टेंगल को। ये आपके लिए मैंने जो है वो रेक्टेंगल बनाया भी हुआ है कि आपको समझ आ जाए। सफ़ेद हिस्से की लंबाई और चौड़ाई परचम के एक चौथाई के बराबर होती है। वन फोर्थ को एक चौथाई कहा जाता है। और अकलियतों की नुमाइंदगी, अकलियतों की मीनिंग लिखेंगे तादाद और आप लोग नुमाइंदगी ज़ाहिर, अकलियतों की नुमाइंदगी ज़ाहिर करती है। इस परचम का इंतखाब 11 अगस्त उन्नीस को पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली के इजलास में हुआ। वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने असम्बली में दो परचम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को पेश किए ताकि वो परचम की मंजूरी दे दें। मंजूरी को अंडरलाइन करें। मंजूरी का मतलब है इजाज़त। कायद आज़म इजलास की सदारत कर रहे थे। कायद आज़म ने इन दो में से एक परचम को मुंतखब किया। मुंतखब करना, चुनना या पसंद कर लेना, मुंतखब किया। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ़ आएँगे। कौमी परचम लहराने की इफ्तिताही तकरीब, इफ्तिताही को अंडरलाइन करें, इब्तिदा शुरू। तकरीब कराची में मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी और ढाका में मौलाना ज़फ़र अहमद के हाथों अंजाम पाई, अंजाम मुकम्मल। कौमी परचम तमाम मजहबी और कौमी तकरीबात पर लहराया जाता है। तमाम सरकारी इमारात पर सब्ज़ हिलाली परचम लहराता है। किसी कौमी शख्सियत की वफ़ात पर इसे सरनिगू कर दिया जाता है। सरनिगू को अंडरलाइन करें, झुका दिया जाता है। हमारे पास न्यू पैराग्राफ है। कौमी परचम मास्टर अफजाल हुसैन ने तैयार किया था। आपने तहरीक पाकिस्तान में भी हिस्सा लिया था।
1987 में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आपको हुस्न कारकर्दगी हुस्न कारकर्दगी को आप लोग अंडरलाइन करें, जिसका मतलब है काम को बेहतरीन तरीके से अंजाम देना। आपको हुस्न कारकर्दगी का सदारती अवार्ड दिए जाने की बाज़ाब्ता बाज़ाब्ता अंडरलाइन करें, बाकायदा इतला दी गई, लेकिन ये अवार्ड अवार्ड कहते हैं एजाज़ को। पाने से कबल कबल कहते हैं पहले, कबल ही वो इंतकाल कर गए। अब बेटे हम इसकी एक्सप्लेनेशन की तरफ़ आते हैं। हमारा परचम सब सफ और सफ़ेद रंग का, आपको पता है कि ग्रीन कलर का है, वाइट कलर का है और हमारा परचम स्क्वायर में नहीं है बल्कि रेक्टेंगल में है, ठीक है। वो कह रहे हैं जो सफ़ेद हिस्से की लंबाई है तो आपको पता है कि हमारी जो परचम में सफ़ेद जो हिस्सा है, वाइट कलर का जो हिस्सा है वो कम है और चौड़ाई परचम के एक चौथाई के बराबर है, यानी हमारे जो परचम है उसमें ग्रीन कलर जो है वो ज़्यादा है और वाइट कलर जो है वो कम है। और अब वो जो कह रहे हैं कि जो वाइट कलर है वो अकलियतों की नुमाइंदगी करता है। अकलियत यानी बेटे वो लोग के पाकिस्तान में मुसलमान ज़्यादा तादाद में हैं और दूसरे मज़ाहिब के जो लोग हैं वो कम तादाद में हैं, माइनॉरिटी में हैं। तो जो माइनॉरिटी में मज़ाहिब हैं वो ग्रीन कलर जो है वो वाइट कलर जो है वो माइनॉरिटी को ज़ाहिर करता है, यानी उन मज़ाहिब को ज़ाहिर करता है वाइट कलर जिनकी तादाद कम है। इस परचम का इंतखाब 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज इजलास में हुआ और लियाकत अली ख़ान ने इस असम्बली में दो परचम तैयार किए थे, यानी दो तरह के परचम थे और कायद आज़म को जब वो परचम पेश किए गए और उन्हें कहा गया कि इनमें से कोई भी एक परचम आपको जो पसंद आए उसको सेलेक्ट कर लें। कायद आज़म इजलास की सदारत कर रहे थे, उन्होंने उन दो परचम में से एक परचम को मुंतखब कर लिया। फिर कहते हैं कि कौमी परचम लहराने की इब्तदाई तकरीब किन लोगों के हाथों हुई, उनमें कराची में इब्तदाई तकरीब में जो है वो जो झंडा लहराया गया वो मौलाना शब्बीर अहमद ने और ढाका में मौलाना ज़फ़र हाथ, ज़फ़र अहमद के हाथों अंजाम पाई। तमाम कौमी परचम जो है वो कहते हैं कि तमाम कौमी इमारतों पर कौन से परचम, हमारे पाकिस्तान का परचम लहराया जाता है। आपने जितनी भी बड़ी बड़ी इमारतें होंगी वो आपने देखी होंगी कि उन पे तमाम इमारतों पर पाकिस्तान का झंडा लहराया जाता है। उसके बाद वो कह रहे हैं कि वो तमाम जो है वो झंडा तमाम इमारतों पर लहराया जाता है, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ ये भी हमें कहा जा रहा है कि अगर किसी कौमी शख्सियत यानी कोई कौमी शख्सियत जो है वो वफ़ात पा जाए तो उनके फ़ौत होने पर वो झंडा जो है वो सरनिगू कर दिया जाता है, यानी सरनिगू कर देना यानी झुका दिया जाता है। यानी ये झंडा आप देखें यहाँ पर हमारा ये झंडा हमारे स्कूल्स में और कौमी इमारतों पे जितनी भी इमारतें हैं ये झंडा लहरा रहा होता है, लेकिन जब कोई कौमी शख्सियत वफ़ात पा जाती है तो ये झंडा सरनिगू कर दिया जाता है, यानी ये झंडा नीचे उतार दिया जाता है। ठीक है बेटे, उसके बाद फिर हमें यहाँ पर कह रहे हैं कि हमारा जो कौमी परचम है वो किसने तैयार किया था? वो मास्टर अफजाल हुसैन ने तैयार किया था। आपने तहरीक पाकिस्तान में भी हिस्सा लिया था और हुकूमत पाकिस्तान ने आपको हुस्न कारकर्दगी, बेटे हुस्न कारकर्दगी कहते हैं कि अगर को, कोई इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन काम करे, काम को अच्छे तरीके से सर अंजाम दे, तो उसे हुकूमत की तरफ से एक अवार्ड मिलता है जिसे हुस्न कारकर्दगी का सदारती अवार्ड मिलता है, जिसे वो कहते हैं कि किन को ये दिया गया था, वो मास्टर अफजाल हुसैन को दिया गया था। और उनको ये कहा भी गया था कि वो बाज़ाब्ता तौर पर ये इतला दी गई थी कि उनको ये अवार्ड दिया जाएगा, लेकिन बदकिस्मती से वो ये अवार्ड पाने से पहले ही इंतकाल कर गए। बेटे यहाँ पर हमारा return
Student, this is the end of part 1, reading, meaning and explanation, and we will do written work in our next class. Thank you and Allah Hafiz. Stay home, stay safe.